हेलो दोस्तों इस वीडियो में हम Bricks टेस्ट देखेंगे इड पर इच्छन से कैसे question पूछे जाते हैं उसको देखेंगे किस type से पूछे जाते हैं और कैसे solve करने हैं उसको देखेंगे देखिए साइको की exam में 5 type के टेस्ट आते हैं आप लोगों को मालूम होगा और कैसे solve करने हैं। साइको टेस्ट में देखिए कोई भी data आपको याद करना होता है कि कोई GKS आपको याद करना है। इसमें सिर्फ आपका memory चिक किया जाता है, आपकी memory power कितनी है, कितना याद करने की छमता है, उसको आपको इसमें देखना होता है, क्योंकि जैसे इसी टेस्ट में आप देख लीजिए, पांच मिनट में कम सकम 50 questions आपको करने को दिये जाएंगे, उसमें से भी आपको बिल्कु कर दिये जाता है, तो जिन लोगों के CBT2 एक्जाम बहुत ही अच्छा हुआ है, देखी वो लोग बिल्कुल एक्जाम की तयारी में लग जाएंगे, साइको की तयारी में क्योंकि आप जितना ही जादा प्रेक्टिस करेंगे, आपका साइको टेस्ट उतना ही अच्छा होग जितना जादा प्रेक्टिस टेट लगाएंगे, उतना ही अच्छा होगा, क्योंकि टाइम हो सकता है, बहुत ही कम मिले एक्जाम के रिजल्ट के बाद, तो रिजल्ट का इंतजार न कर ये, जो लोग बहुत ही अच्छा एक्जाम करके आएं एक्कुरेसी के साथ, उनका 65 प यहाँ पर आप देख रहे होंगे इंट हैं तो इंट से कुछ जो रूल्स होते हैं उनको आप देख लेंगे तो हो सकता है आपके जो गलतियां होती है आपने हो सकता है पिछली बार गलतियां करके आए रहे हो तो इसमें वीडियो देखने बाद आपको कोई गलती नहीं होग तो यहां पर सबसे पहले bricks देख लेते हैं, bricks के जो dimension होते हैं, सारे सेम होते हैं, जैसे एक bricks का dimension L है, लंबाई L है, तो दूसरे का भी L होगा, तीसरे का भी L होगा, सारे की लंबाई सेम होगी, और सारे की चौडाई भी सेम होगी, और सब की उचाई भी सेम होगी, देखिए, cube भी हो सकता है eat और qubide के form में भी हो सकता है अगर एक eat cube है तो सारे eat जो आपको दिखेंगे सब form में दिखेंगे और कोई एक qubide है तो सारे जो इसमें eat दिखिंगे आपको qubide दिखेंगे नाम इसमें एदे दिया है इसमें कह रहा है कि एक ही सता से कितने इंट असपर्स कर रहे हैं तो ऐसे ही क्वेस्टिन आपको पांच मिनिट पचास करने को देखेने को मिलेंगे यहां पर मैं नीचे दिखाऊंगा भी आपको सबसे पहले आप देख लीजिए यह जो रूल्स होते हैं उनको रूल आप जान लीजिए देखिए डाइमेंशन सेम होते हैं दूसरा रूल है आपको देखिए कम से कम एक फेज दिखेगा ही किसी भी एक का एक फेज जरूर दिखे जैसे इसमें बी इंट देखी यहां पर बी इंट दिया है तो इसका एक फेज आपको दिखेगा ही और देखिए और तीन दिर्श से दिखेंगे ये रूल अगर आप याद कि रहेंगे तो आपको देखें गलती नहीं होगी यहां देखें क्वेस्चन जो बनते हैं यहां पर आपको ऐसे दे दी जाएगा और इनका जो आप्सन करने का यहां पर एंसर सीट दी जाएगी वह भी थोड़ा सा तरीके से डाटा सीट मिलती थे एंसर सीट यहां पर आपको अलग तरीके से मिलेगा यहां पर आप देख रहे होंगे तीन नंबर का टेस्ट जो है यह ऐसे ही आपको डाटा मिलेगा यहां पर आप देखिए आपका एक क्वेस्चन दिया रहेगा उसके सामने एक से आठ तक गिंती दी रहे होगी, यहां पे आप देख सकते हैं, यहां पे यह test देखें यह, और जब आप आपको online दिया जाएगा, तो आपको एक तरफ इन्ट दिया जाएगा, दूसरी तरफ यह पूरा option आपको यहां इस side में दिया जाएगा, आप यहां से आप question को देखें गे, answer लग होगा हो सकता है टाइम आपको जादा दिया जाए वो तो अभी डिक्लियर हो जाएगा रिजल्ट आने के बाद एक नोटिस जरूर आएगी अफिसली की कैसे आपको करना है सारा चीज उसमें इंस्ट्रक्शन दिया रहेगा तो देखी इधर आपको सारे इमेज दिये रह इस्तिन दिया है कि gotten यहां को सामने कितने एक से कितने एसपरिसे इट करेंगे यहां के देखी अगर ऑप पांच फय तो यह पांच वालों कर ब्लैक कर देंगे अगर च्रहूं पूल कर दे तो आप किप यह शाड़ेगे yemek कर देंग तो आईज एं ईट को टीज्ट्श मैं आपको पूछा जायगा जैसे ए इंट दिया है इसके सतह पर देखि कितने इंट से यह सतह इसका अस्पर्स कर रहा है तो यहां में आप देखिए यह नीचे वाले सतह है यह देखिए D से कर रहा है और यहां पर आप सन आतम को क्या हो जाएगा जाय अब देखिए पहले ही kwiesचन में जैसे बी वाला दिया इसमें बी से अब आपको देखना है कितने से सत्ह तो कित्ने हो जाएंगे तीन हो जाएंगे वयसे द आपको पहले देखेंगा सि कर दीसे किसने में खरये हैं उसके बाद देखिए टॉप इवी देखिए ढ़हां पूरी दोनों की सेम ही फिस Dry의 108d कर है फिर यसे कर रहा है फिर आप जेखिए नीचे का वायु देख पर देखिए यहां खिर्भाप्र से lower कितने हो गई चार हो गई त इसाव को हैं आपको देखने को मिलेंगे और दो एक्जांपल देख लेते हैं ताकि आपके जो डाउट है पूरे तरीके से क्लियर हो जाएं तो यहाँ देखी जैसे एक क्वेस्चन अब आप ले लेजिए इसमें देखी आपको ऐसे क्वेस्चन दिये रहेंगे और आपको करने को दे दिये जाएंगे तो आप कैसे करेंगे इसको देखीए सबसे पहले आपको आपसं मैंने आपको दिखाए कैसे उपर दिया रहेगा उसी फार्म में आपको मिलेगा साइड में यहाँ पे आपको इधर सबको क्लिक करते जाना इधर आपका क्वेस्चन देएगा तो यहाँ पे ए से पूँच रहा है कि कितने असपर्स कर रहे हैं सबसे पहले आप ए से पूँच रहा है तो ए इंट को देखेंगे टॉप व्यू फ्रंट व्यू साइड व्यू आप देख लेंगे बिल्कुल आपका डाउट क्लियर हो जाएगा उपर नीचे साइड और बगल देखी यह सारे चीज आप देख लेंगे तो एक भी क्वेस्चन गलत नहीं होगा यहाँ पे आप देख लिए न तो एक के देखिए एक जो उपर वाला है उपर देखिए उपर का फेस डी से असपर्स करेगा फिर नीचे वाला फेस यहाँ देखिए यहाँ पे एक इंट है इस से असपर्स करेगा उसके बाद देखिए एक साइड व्यू है यहाँ पे यह एक इंट दिख रहा है इस से असपर्स करेगा तो कितने हो गए तीन हो गए तो ऐसे आप बी का देख सकते हैं बी का आप देख लीजिए क्योंकि जल्दी जल्दी question करने होते हैं पांच मिनट पचास question माइने रखते हैं तो आप जल्दी जल्दी करेंगे तभी आपके question बिल्कुल सही हो पाएंगे यहां पर आप बी इंट देखिए बी से पूछ रहा है तो बी इंट देखिए यहां से यहां तक गया देखिए लंबाई सब की सेम होगी तो सी इंट जो इसके इस साइड में है उसकी भी लंबाई यहां तक इसके पीछे तक होगी B के पीछे तक होगी तो देखिए C से 2 हो जाएगा उसके बाद आप देखिए यहाँ पर अब देख सकते हैं उपर यह यह वाली इंट है इससे एसपर्स करेगा एक इंट देखिए यहाँ से इस साइड से इधर तक गया होगा उससे भी इसपर्स करेगा उसके बाद E वाले से असपर्स करेगा पूरा count curling कितना हो जाएगा पांच हो जाएगा उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे C वाला C वाले इंट देखिए यहाँ से ऐसे गया है उसके बाद यह देखिए C किस से किस से इस इंट से करेगा और यह उपर वाले इंट से क्योंकि देखिए यहाँ पे असपर्स करेगा तो इसको भी count कर लेंगा दो हो जाएगा एक इसके इस side में है इससे असपर्स करेगा देखिए तीन हो गया उसके बाद देखिए इसके उपर एक इंट यह रखिए इससे असपर्स करेगा तो देखिए यह जो C वाला है आप देखते होंगे लंबाई सबकी सेम है तो यह यहाँ से इस side इस तरफ तक आया होगा तो इसके उपर तो मैंने यह count कर लिए उसके बाद इसके ही उपर यह रखा होगा तो इसको भी count कर लिए कितना हो जाएगा 5 हो जाएगा और इसके उपर ही यह यह वाला इंट रखा होगा मैंने बताया ना सबकी लंबाई सेम होती है तो देखिए यह यहाँ से यहाँ तक गया होगा नीचे नीचे से उसी के उपर यह भी रखा इसके बगल वाला तो टोटल count करेंगे कितने हो जाएगे 6 हो जाएगे तो ऐसे करके आप जितना ज़्यादा practice करेंगे उतना जल्दी जल्दी आप count कर पाएंगे तो मैं सारे वीडियो सब पर एक एक बना दूंगा तो चैनल को subscribe कर लेंगे और bell icon को दबा लेंगे तो सारे वीडियो आपको बिल्कुल serial by serial मिलते जाएगे और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को जरूर लाइक करिएगा Thank you for watching this video